ये भी खबर है कि पांच विधानसभा सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं तो nitish kumar के ऊपर खतरा मंडरा सकता है।
के चलिए कि इन पांचों सीट पर अगर राजद जीत जाता है तो ऐसी स्थिति में जो प्रबलता है सरकार बनाने की वो मजबूत हो जाती है। कि खतरा तो nitish kumar पर है ना, lalu prasad yadav तो तुरंत एक्शन लेंगे और पांच विधायक चटका के सरकार बनाने का सोचेंगे।
हाँ, ज्यादा समय भी नहीं लगेगा lalu prasad yadav को ये खेल बिगाड़ने में।
और बिल्कुल, और 18 साल बाद नया मुख्यमंत्री भी देखने को मिल सकता है। बातें निकल के सामने आ रही हैं कि nitish kumar जो है वो जो मध्यवर्ती चुनाव की बात नहीं चल रही थी मानसी, वो करवा सकते हैं।
जी, कि, कि मतलब अब बीच में ही चुनाव हो जाएंगे।
बिल्कुल, राष्ट्रपति शासन लागू होगा यहाँ पर और उसके बाद बीच में ही चुनाव हो जाएंगे।
अच्छा। नमस्कार, आप देख रहे हैं NBC24 और मैं हूं आपके साथ मानसी। बिहार की राजनीति हर जगह से बिल्कुल अलग है, क्योंकि बिहार की राजनीति में कब भूचाल आ जाए, कब क्या हो जाए, ये कहा नहीं जा सकता है। बात अगर बिहार के मुख्यमंत्री nitish kumar की करें तो वो काम ऐसे करते हैं कि अगर दाएं हाथ से करें तो बाएं हाथ को भी पता नहीं चलता है। लेकिन अभी सबसे ज्यादा अगर चर्चा का विषय कुछ बना हुआ है तो वो ये है कि पांच विधानसभा सीट पर उपचुनाव होने वाले हैं। ये भी खबर है कि पांच विधानसभा सीट पर उपचुनाव हो रहे हैं तो nitish kumar के ऊपर खतरा मंडरा सकता है। ऐसे में बातचीत करने के लिए हमारे साथ आशीष हैं, आइए इनसे बातचीत करते हैं। आशीष, खबरें चल रही हैं कि nitish kumar के ऊपर खतरा मंडरा सकता है, ऐसा क्यों?
देखिए मानसी, अ, अ, हमने कल भी इसके ऊपर बात की थी कि जो 109 प्लस 6 प्लस 2 का जो समीकरण है, जो फॉर्मूला है, ये nitish kumar के ऊपर खतरा मंडरा सकता है।
जी, हम्म,
दर्शकों के लिए मैं बता दूं कि जो 109 की बात की जा रही है वो अभी बिहार विधानसभा में 243 सीटें हैं और इसमें जो मैजिकल नंबर 122 का है तो उसमें मानसी अभी एनडीए की बात करें तो 134 विधायक हैं, लेकिन ये जो 134 विधायक हैं मानसी, ये जो हैं इसमें 6 विधायक बागी, बागी हैं, जो
जी, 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 हम्म, अच्छा, हाँ, जी, अच्छा, मतलब, अ, छह विधायक बागी हैं जो कि
अ, दो कांग्रेस की तरफ से आए हैं और 4 राजद की ओर से आए हैं। वो समर्थन nitish kumar को करते हैं, लेकिन वो विधायक उन्हीं के इंडिया गठबंधन के दल के हैं, इसीलिए उनको बागी विधायक कह रहे हैं।
आए हैं। अच्छा, अच्छा,
तो ऐसी स्थिति में अगर वो जो 109 है और ये 6 जो वापस आ जाते हैं तो ये हो जाता है टोटल 115 और 5 विधानसभा सीटों पर उपचुनाव है, जिसमें कि बेलागंज है, इमामगंज है, तराई है, जहां जहां से खाली हुए हैं, 3 तो सांसद ही बन गए हैं, उधर से उमेश प्रसाद हैं, फिर उसके बाद इधर से, अ, आपके सुरेंद्र यादव हैं, फिर उसके बाद सुधाकर सिंह हैं, तो ये तीनों तो सांसद बन गए हैं, तो इनका सीट खाली हुआ।
अच्छा, अच्छा, जी, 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 अच्छा, हम्म,
फिर उसके बाद एक आप जानती हैं रुपौली की जो सीट है वो खाली हो गई है।
जो कि, अ, रुपौली अभी एकदम हॉट सीट बना हुआ है।
बिल्कुल, रुपौली भी पूर्णिया की तरह ही बिल्कुल इन उपचुनाव में हॉट सीट बना हुआ है, ठीक है।
ठीक है, हम्म,
और फिर उसके बाद है कि, अ, जीतन राम मांझी जैसे हट रहे हैं तो इमामगंज की सीट खाली है, वो है।
ठीक है।
तो ऐसी स्थिति में क्या होगा, कैसे करेंगे ये लोग, इसके ऊपर जो है पूरी समीकरण जो है वो टिकी हुई है।
हम्म हम्म। हाँ। अच्छा।
मान के चलिए कि इन पांचों सीट पर अगर राजद जीत जाता है तो ऐसी स्थिति में जो प्रबलता है सरकार बनाने की वो मजबूत हो जाती है, क्योंकि टोटल सीटें 117 हो जाएंगी।
अच्छा। हम्म।
दर्शकों को और अच्छे से समझना है तो हमारा एक वीडियो है फार्मूला 109 प्लस 6 प्लस 2, उसको जा कर के आप जरूर देखें एक बार। और मानसी, ऐसी स्थिति में nitish kumar क्या करेंगे ये सबसे ज़्यादा देखने वाली बात है, क्योंकि खतरा तो nitish kumar पर है ना।
ठीक है।
lalu prasad yadav तो तुरंत एक्शन लेंगे और पांच विधायक चटका के सरकार बनाने का सोचेंगे।
हाँ, ज्यादा समय भी नहीं लगेगा lalu prasad yadav को ये खेल बिगाड़ने में।
और बिल्कुल, और 18 साल बाद नया मुख्यमंत्री भी देखने को मिल सकता है।
अच्छा।
तो ऐसी स्थिति में देखिए बातें निकल के सामने आ रही हैं कि nitish kumar जो है वो जो मध्यवर्ती चुनाव की बात नहीं चल रही थी मानसी, वो करवा सकते हैं।
जी, कि कि मतलब अब बीच में ही चुनाव हो जाएंगे।
बिल्कुल, राष्ट्रपति शासन लागू होगा यहाँ पर और उसके बाद बीच में ही चुनाव हो जाएंगे ताकि तेजस्वी कोई हेर फेर कर नहीं पाए।
अच्छा। अच्छा। ना कर। तो ये खबरें लोकसभा चुनाव के दौरान भी कर रही थी कि अगर एनडीए की सरकार बनती है तो चुनाव तुरंत हो जाएगा।
नहीं देखिए मानसी, ऐसी बातें चल रही थी, लेकिन अभी nitish kumar जो है वो किंग मेकर की भूमिका में है केंद्र के लिए।
हम्म। अच्छा।
तो nitish kumar तो चाहते ही थे कि दिसंबर में ही चुनाव हो जाए, लेकिन कुछ कारणों की वजह से कुछ एडेन, कुछ एजेंडाज जो इनके थे सात निश्चय दो के, वो पूरे नहीं हुए।
हम्म। जी। हम्म हम्म।
आपने देखा होगा तुरंत बहालियां निकलने लगी हैं।
जी जी।
तो जब समीक्षा बैठक हुई थी, बातचीत चला था nitish kumar का, तो उनकी जो बातचीत हुई तो उसमें यही हुआ मानसी कि कैसे हम लोग एक साल के अंदर में जो जो काम निपटाना है वो निपटा लेते हैं, फिर आराम से 25 में चुनाव करवाएंगे, क्योंकि नीतीश जी को पता है कि मेरे ही नेतृत्व में चुनाव होना है, क्योंकि केंद्र में बैसाखी की nitish kumar के ही वजह से सरकार चल रही है।
हम्म। अच्छा। जी जी।
तो ऐसी स्थिति में nitish kumar भी थोड़े शांत थे, लेकिन अगर lalu prasad yadav पांचों उपचुनाव पर जीत जाते हैं तो ऐसी स्थिति में मानसी lalu yadav शांत नहीं बैठेंगे और lalu yadav कोई भी एक्शन लेने की कोशिश करेंगे, सरकार गिराने की कोशिश करेंगे, तो ऐसी स्थिति में nitish kumar खुद ही गिरा करके सरकार राष्ट्रपति शासन लागू करवा देंगे और मध्यवर्ती चुनाव जो है वो हो सकते हैं।
बिल्कुल। जी।
और इसी यही एक तरीका है मानसी जिससे खतरे को टाला जा सकता है, और नहीं तो फिर तो जोड़ तोड़ के लिए तो दोनों ही जाने जाते हैं, दोनों ही अपना जानती ही हैं आप कैसे हैं, तो यही बातें हैं।
बिल्कुल। बिल्कुल बिल्कुल। तो तो यही बातें चल रही हैं। तो आपने सुना कि आशीष ने अभी क्या बताया कि अगर lalu prasad yadav कुछ गड़बड़ करते हैं तो nitish kumar के पास केवल एक रास्ता है कि वो अभी ही सरकार गिराकर राष्ट्रपति शासन लागू कर कर और बीच में ही चुनाव करवा दी जाए। और लेकिन देखना काफी दिलचस्प होगा कि ये बातें जो है वो निकलकर सामने आती है, क्या वाकई nitish kumar ऐसा करते हैं। जो भी होगा आपको जरूर बताएंगे। तब तक के लिए बने रहें हमारे साथ NBC 24 पर।